दोस्तों, अगर आप MI Phone चलाते हैं, यदि उसे गर्म होने से बचाना चाहते हैं, हैंग होने से बचाना चाहते हैं, या आपका मोबाइल फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म होता है या बहुत ज़्यादा हैंग करता है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीड है बहुत ही कम मिलता है, तो इस विडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा। दोस्तों, चार से पाँच मिनट का ये विडियो हो सकता है, इसलिए इस विडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। अगर इस विडियो को आप पूरा देख लेते हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो हैंगिंग समस्या है, गर्म होने की समस्या है, जो मोबाइल फ़ोन रुक रुक के चलता है, वो भी इस समस्या से, इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो विडियो को आप पूरा देखिएगा। विडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी का आइकन देख रहे हैं उस पर भी आप क्लिक करके आल वाले बटन पे दबा दें, ताकि जब भी कोई इस टाइप का विडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे सबसे पहले जाए और इस विडियो को आप सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए विडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepmauryak।
अब दोस्तों इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग ओपन करने के बाद आप ड्रॉ करके नीचे आइएगा, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, परमिशन का, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अदर परमिशन का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब मान लीजिए जिस एप्लीकेशन को आप नहीं चलाते हैं, डेली नहीं यूज करते हैं, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। मान लीजिए ये फेसबुक डेली आप नहीं चलाते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट इन बैकग्राउंड, यहाँ पे ट्रिक लगा है, इसे आपको अनट्रिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे अनट्रिक हो गया। दोस्तों यदि इसे अनट्रिक कर देंगे, यहाँ पे गुड़े का यदि चिन्ह आ जाएगा तो इससे क्या फ़ायदा है कि ये फेसबुक आप जब भी इंटरनेट कनेक्ट करेंगे तो बैकग्राउंड में ये रन नहीं करेगा। जब ये बैकग्राउंड में नहीं चलेगा तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो प्रोसेसर है वो पूरी तरीके से फ्री हो जाएगा, खाली हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की हैंगिंग समस्या और गर्म होने की समस्या से आप बचा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप बैक आइएगा। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, ठीक है, यहाँ पे सबसे ऊपर आइएगा, ठीक है, एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन का, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप नीचे आइएगा, ठीक है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा M I U I version का, इस पे पाँच छः बार ऐसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। बैक आइएगा, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आपको आना है, ठीक है। एडिशनल सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप और नीचे आइएगा। जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिलेगा, अभी आपको हम दिखा देते हैं, ठीक है। नीचे आइएगा, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड, ठीक है, ये बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, इस पे आपको क्लिक करना और इसे आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यदि यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे क्लिक कर देंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है उनका जो बैकग्राउंड है वो भी पूरी तरीके से बंद कर देगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है, ठीक है। बैक आने के बाद आप सबसे ऊपर आइएगा, ठीक है, यहाँ पे सिस्टम अपडेट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे चेक फॉर अपडेट। दोस्तों मेरे मोबाइल फ़ोन में अपडेटिंग सिस्टम आ चुका है, नया वर्जन यहाँ पे देख सकते हैं मेरे मोबाइल फ़ोन में आ गया है। अब दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किए हैं तो आप अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिएगा। दोस्तों जब आप अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी पुराना फीचर है वो नया हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीड है बढ़ जाएगा और मोबाइल फ़ोन हैंग नहीं करेगा। दोस्तों अपडेट करने से पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट कनेक्ट करना पड़ेगा। कनेक्ट करने के बाद आप कम से कम दो घंटे का समय ले लीजिएगा। मोबाइल फ़ोन की जो यहाँ पे बैटरी है वो हंड्रेड परसेंट चार्ज होना चाहिए। जब आपके मोबाइल फ़ोन का बैटरी फुल चार्ज होगा, आपके मोबाइल फ़ोन में दो जी बी इंटरनेट डेटा होना चाहिए, तभी आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट करिएगा। दोस्तों आप इस तरीके से यहाँ पे चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करके आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर लीजिएगा। जब आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर पूरी तरीके से अपडेट हो जाएगा, चेक फॉर अपडेट कंप्लीट बता देगा, उसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करके दोबारा से चालू कर लीजिएगा और आपका मोबाइल फ़ोन बिल्कुल नए जैसा काम करने करने लगेगा।
तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि ये विडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर इस विडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला तो विडियो को आप लाइक कर दें और इस विडियो को सभी लोगों के पास शेयर कर दें ताकि जो भी MI Phone चलाते हैं वो अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर सकें और अपने मोबाइल फ़ोन को हैंगिंग समस्या से बचा सकें, गर्म होने की समस्या से बचा सकें। तो दोस्तों मिलते हैं कुछ इसी टाइप की विडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो।